Hello friends, welcome to Twist in kitchen. Twist in kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ jeera rice and dal fry recipe. तो आपको एक ही वीडियो में दोनों recipe देखने को मिल जाएंगी। ये आप देख रहे हैं कितनी अच्छी दाल बनी है और जो खिले खिले चावल बने हैं। तो ये recipe देखने के लिए आप पूरा वीडियो ज़रूर देखें और recipe पसंद आए तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना और लाइक का बटन ज़रूर दबाना। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कप बासमती राइस। इसे हम दो से तीन बार पानी से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने राइस को वॉश कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे आधे घंटे के लिए भिगोने देंगे। jeera rice बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच तेल एंड एक चम्मच घी। अगर आप चाहें तो सिर्फ घी भी ले सकते हैं, मुझे दोनों पसंद है तो मैंने दोनों लिए हैं। अब जब घी हल्का गर्म हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा और उसे कुछ समय के लिए भून लेंगे। जब इसमें से हल्की हल्की अरोमा आना स्टार्ट हो जाए और थोड़ा ब्राउन होना स्टार्ट हो जाए तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे चावल और हम इसे थोड़ी देर के लिए तेल में ही फ्राई कर लेंगे। और हम इसे आधे मिनट के लिए ऐसे ही घी में फ्राई होने देंगे। तो इससे क्या होगा, हमारे जो चावल है वो खिले खिले बनेंगे, स्टिकी नहीं बनेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो आपने जिस नाप से चावल लिए हैं उसी नाप से दो गुना दो गुना या पौने दो गुना पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे पौने दो गुना पानी ऐड कर रही हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने एक कप पानी ऐड किया और अब मैंने थ्री फोर्थ कप पानी ऐड किया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक उबाल आने तक इसे ही पकने देंगे। इसमें हम सॉल्ट ऐड करेंगे और मिक्स कर देंगे। ये देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। एक बार इसे चला लीजिए और फिर कवर करके इसे पाँच मिनट तक पकने दीजिए। पाँच मिनट में ही मोस्टली हमारा चावल पक जाएंगे। तो ये देखिए हमारे चावल कितने खिले खिले बने हैं। ये करीब सत्रह से अस्सी परसेंट तक पके हैं, थोड़े अभी कच्चे हैं। और इसमें पानी जो है वो पूरी तरह से सूख चुका है। तो मैं दो एक से दो टेबलस्पून इसमें पानी ऐड कर रही हूँ और इसे कवर करके फिर से एक या दो मिनट के लिए पकने देंगे।
दो मिनट के बाद ये देखिए हमारे चावल एकदम पककर रेडी हो चुके हैं। ये देखिए हमारे चावल एकदम खिले खिले बने हैं। तो अब हम इसे ढककर ऐसे ही छोड़ देंगे। तो चलिए अब हम हमारी dal fry बनाते हैं। तो dal fry बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चना dal, तुअर dal यानी कि अरहर की dal और मूंग dal. यहाँ पर हम डेढ़ गिलास पानी ऐड करेंगे और एक चम्मच नमक ऐड करके हम इसे कवर करके पाँच विसल आने तक पका लेंगे। ये देखिए हमारी dal जो है वो अच्छी तरह से गल चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हमें इस तरह स्पून से ही थोड़ा मैश कर लेंगे dal को। अब हम dal का तड़का तैयार करते हैं। तो इस यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच घी। घी जब हल्का गर्म हो जाए तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हम आधा चम्मच जीरा। जब जीरा ब्राउन होना शुरू हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे एक ग्रीन चिली और उसके बाद ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक और चॉप की हुई चिली और इसे हम कुछ समय के लिए फ्राई कर लेंगे और जब तक अदरक ब्राउन हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है। अगर आप लहसुन और प्याज खाते हैं तो आप अदरक के साथ ऐड कर सकते हैं। और अब हम टमाटर को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। मैं आगे हींग ऐड करना भूल गई थी तो मैंने यहाँ पर ऐड किया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर। अब हम सिर्फ टमाटर के हिस्से का ही नमक ऐड करेंगे क्योंकि हमने आगे भी dal में ऐड किया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी dal. इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप dal ठीक या थीन अपनी पसंद के हिसाब से रख सकते हैं।
dal में उबाल आना शुरू हो जाए तब तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे।
अब ये देखिए यहाँ पर उबाल आ चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम जो है वो लो कर देंगे।
और अब हम इसे लो फ्लेम पे ही पाँच मिनट तक पकने देंगे।
अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला। लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं और इसे एक से दो मिनट के लिए और पकने देंगे। तो यहाँ पर ये देखिए हमारी जो dal है वो अच्छी ठीक हो चुकी है। तो ये हमारी dal रेडी है। तो हम गैस बंद कर देंगे।
तो हमारी dal fry जो है वो अब jeera rice के साथ सर्व करने के लिए रेडी है। तो अब हम jeera rice dal fry serve कर देंगे। अगर आपको ये recipe पसंद आई है तो इसे ज़रूर लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। ये Lunch box के लिए बहुत ही अच्छी recipe है, तो आप बच्चों को भी लंच में Lunch box में दे सकते हैं और अपने हस्बैंड्स को भी Lunch box के लिए दे सकते हैं। तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, कमेंट करना और मेरी मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you for watching video. Bye bye, see you soon with new recipe.